हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं truemedia का ज्योतिष ज्ञान। हिंदी पंचांग के अनुसार अश्विनी माह की पूर्णिमा तिथि इस साल 16 अक्टूबर दिन बुधवार को पड़ रही है। शरद पूर्णिमा के दिन मां लक्ष्मी के साथ साथ भगवान श्री कृष्ण और राधा रानी की पूजा का भी विधान है। शरदीय पूर्णिमा को सभी पूर्णिमा तिथियों में सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानी जाती है। इस दिन कुछ ज्योतिष उपाय करना भी श्रेष्ठ और लाभकारी सिद्ध हो सकता है। ऐसे में आइए जानते हैं कि शरद पूर्णिमा पर कौन से उपाय करने चाहिए। नारद पुराण के अनुसार शरद पूर्णिमा की धवल चांदनी में मां लक्ष्मी अपने वाहन उल्लू पर सवार होकर अपने कर कमलों में वर व अभय लेकर पृथ्वी पर भ्रमण करती हैं। जो लोग इस रात को जागकर मां लक्ष्मी की उपासना करते हैं, उन पर मां लक्ष्मी की असीम कृपा होती है। ज्योतिषीय दृष्टिकोण से यदि इस रात लक्ष्मी जी की षोडशोपचार विधि से पूजा की जाए तो श्री सूक्त, कनकधारा स्रोत तथा विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ किया जाए तो उनकी कुंडली में धन योग ना होने पर भी माँ उन्हें धन-धान्य से संपन्न कर देती है। विवाह के इच्छुक युवाओं को इस दिन रात में भगवान रजनीश यानी चंद्रमा की पूजा अर्चना करनी चाहिए। शास्त्रों के अनुसार माँ लक्ष्मी का जन्म शरद पूर्णिमा के दिन हुआ था, इसलिए देश के कई हिस्सों में इस दिन लक्ष्मी जी का पूजन किया जाता है। कुंवारी कन्याएं इस दिन सुबह सूर्य और चंद्रदेव की पूजा करने से मनचाहे वर की प्राप्ति कर सकती हैं। शरद पूर्णिमा के दिन किरणों से अमृत तत्व बरसता है। ऐसे में चंद्रमा की चांदनी में इस दिन खीर अवश्य रखनी चाहिए, क्योंकि दूध, चीनी और चावल भी चंद्रमा के कारक माने जाते हैं। जब खीर पर तीन चार घंटे तक चंद्रमा की किरणें पड़ती हैं तो यह अमृत तुल्य हो जाता है। इसे प्रसाद के रूप में ग्रहण करने से व्यक्ति निरोगी रहता है और इसके शरीर में सौंदर्य बढ़ता है। शरद पूर्णिमा की रात चंद्रमा की ओर एक टक निहारने से, सुई में धागा पिरोने से आंखों की रोशनी ठीक हो जाती है, देखने की शक्ति का संचार होता है। दोस्तों, देखा कि शरद पूर्णिमा के दिन कितने लाभ होते हैं। और अधिक जानकारी चाहते हैं तो इस चैनल को लाइक करें और शेयर करें। हरे कृष्णा।
वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।